आवास और सोचाले के लिए सहाई गरीब व्यक्ति ने लगाई सरकार से गुहार जिला सुन्भद्र ग्राम पंचैत पगिया के नराण मौरिया ने बताया मैं बहुत ही गरीब होगा सहाई व्यक्ति हूँ मेरे पास आवास की सुगधा नहीं नहीं मेरे पास सोचाले है सरकार के द्वरा मिला सोचाले भी नहीं नराण मौरिया अपने बच्चों को लेकर किसी प्रकार टूटी-फूटी जोपडी में जीवन यापन करते हैं गाउं से हटकर एकांत में उनकी जोपडी है उनका कहना है मैं प्रधान से कई बार आवास से उन सोचाले बनवाने की बात कहा लेकिन हमको अभी तक किसी प्रकार का स्वासन भी नहीं प्राफ्थ हुआ ना ही सासन प्रशासन से कोई मदद मिले मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मेरे पास इतना धन नहीं कि मैं अपना गर बनवा सकूँ इसलिए मैं सरकार से एक गुहार करता हूँ कि मेरी इस सिति को ध्यान में रखते हुए मुझे आवास और सचाले की सुद्धा उपलब्द कराए जिला सुन भद्र सिफ व्यूरो चीफ में इंदर परसाथ की खास रिपोर्ट आप परचे बता भाई तो आपको क्या परशानी है? सर हमारा यही परशानी है किना हमारा परस लाइन है नगर दुबार है सब चला उचला बना है? नहीं सर्थ परधान से आप मांग किये थे आप बोले थे कुछ? का बोले थे? कि हमको यह सब चाहिए तो यह आये का तो मिलेगा तिन सार तिन चार सार कोई पंच और सी हो गया कुछ विए अच्छा और और आपको बिजली का क्या बारे में बता रहे थे? अरे वही तो सर् कहां से लाइन लाना है यहां से कितना दूर है यहां से 100 मीटर तो आप मांग कर रहे हो और हमको ऊचाह है क्या क्या मिले है? हमको एक घर मिल जाए सवचा आवास और सवचा लए उगरे मारा घर तो देख रहे हैं बहुत टूटा-फूटा है बहुत गरीब आदमी हो तुम्हारे पास तो घर नहीं है डाइन नहीं है पानी के क्या बेश्था है नहीं सब पानी सरकारी चबा गलगड़ा है नहीं सब छो कोई क्राम लंदक नहीं सब्सक्राइब अच्छा अच्छा चलिए ठीक है बने रही हमारे साथ धन्यवाद